हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम डिस्कस करेंगे Pisciculture में फ़िश जो पालने की मेथड होती है उसके लिए कौन-कौन से पॉन्ड्स यूज किए जाते हैं, आई I mean mean, जहाँ से उसके बच्चे पाले जाते हैं और जब तक वो मार्केट में नहीं आ जाता यहाँ तक की बात Pisciculture के अंतर्गत आता है। ये मेथड बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है। आई I mean mean, जो fish culture की मेथड है ये कॉम्प्लिकेटेड होता है, इसलिए इसको पालने की जो विधि है वो कैसे है ज़रा स्टेप वाइज समझेंगे तो क्लियर हो जाएगा। और ये एग्जाम में अक्सर आया करता है, breeding ponds, nursery, stocking, marketing, तो इसके बारे में हम एंड तक रहेंगे आप लोग तो अच्छे से क्लियर करा देंगे। और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आगे चलते हैं। Fish culture is a complicated process, so for an ideal fish culture, यानी कि ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, लेकिन इसमें भी अगर हम एक अच्छा पालन करना चाहें, one should have an idea about the different stages, यानी बहुत सारे स्टेजेस में या कैसे कैसे वातावरण में या कहाँ पे हम कैसे पालन कर सकते हैं, उसमें क्या क्या मेथड यूज कर सकते हैं, क्या विधियाँ होंगी, उसको हम जानेंगे। Of fish culture that is topographic situation, I mean जो भौगोलिक स्तर होता है, ज़मीन का स्तर, क्वालिटी ऑफ वाटर, जो पानी का क्वालिटी है उसके बारे में देखेंगे, सोर्सेज ऑफ वाटर, पालन में, मत्स्य पालन में ये बहुत ज़रूरी है, इन सब का ध्यान देना। पहले टोपोग्राफिकल सिचुएशन, यानी जहाँ पे पालन किया जाना है वो सिचुएशन जो धरती का है कैसा है वहाँ का, क्वालिटी वाटर की कैसी है, सोर्स ऑफ वाटर जो जल का सोर्स है वहाँ है या नहीं है, कैसा है, ये भी बहुत डिपेंडेंट कर, डिपेंड करता है। And other physical, chemical and biological factors, ये भी बहुत ज़रूरी है देखना। अब इसके आधार पे पॉन्ड्स are the sites, भाई मछली को हम अपने बेड बिस्तर पे तो पाल नहीं सकते, ऐसा तो है नहीं कि अपने बेड पे लाके मछली को पाल लें और वहाँ से सारी चीज़ें हो जाएंगी। ऐसा भी नहीं है कि हम उसको एक घर में बाल्टी में रख के पूरा कल्चर कर लें, ये भी इजी नहीं है। इजी का मतलब ऐसा है ही नहीं कि हम बाल्टी में रख लें या फिर बेड पे रख के मछली को पालन करें और वहाँ से सप्लाई दे सकें, ये इम्पॉसिबल चीज़ें हैं। उसके लिए ज़रूरी है क्या, एक पॉन्ड्स का होना, पॉन्ड। अब ये पॉन्ड अगर है तो यहीं पे मछली का क्या होगा, पॉन्ड आर साइट्स, एक ऐसी प्लेस होती है, जगह होती है जहाँ पे फिश डेवलप्ड एंड ग्रो, जहाँ पे मछलियाँ अच्छे से ग्रो कर सकती हैं, यानी वृद्धि और विकास कर सकती हैं। ये दोनों शब्द में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। ग्रो का मतलब होता है फिजिकली डेवलपमेंट, फिजिकल यानी कि उनकी जो बॉडी का डेवलपमेंट है ये, और डेवलपमेंट पर्टिकुलर अगर बात की जाए तो वो लाइफ टाइम चलने वाली होती है। For this purpose some ponds are used in fish culture method, यानी इन सब के अकॉर्डिंग हमको कुछ Pisciculture Method हैं जो पांड के आधार पे बांटा गया है। क्या क्या है वो देख लेते हैं। यानी कि ponds are used fish culture जो मेथड है इसमें कई वैरायटीज़ के पॉन्ड्स यूज किए जाते हैं, वो कौन कौन से हैं जरा हम देखते हैं। इसके लिए आपको एंड तक रहना होगा, सब कुछ हम बता देंगे। एक है ब्रीडिंग पॉन्ड्स। ब्रीडिंग का मतलब हो गया कि जहाँ पे इनके जो छोटे-छोटे बच्चे हैं या फिर बड़े जो हैं उनको रखा जाए, बड़ों को रख के इनसे ब्रीड तैयार की जाए, मतलब ये बच्चे देने लायक हो जाए, अंडे देने लायक हो जाए, ब्रीडिंग पॉन्ड्स ऐसा होता है। फिर है नर्सरी, जहाँ पे इनके बच्चों को अब ट्रांसफ़र किया जाए। स्टॉकिंग, जहाँ पे इनको एकत्रित करके रखा जाए। फिर देखो ये स्टेप से हमने नहीं दिखाया, अभी हम डायरेक्टली बोल दिए। अगर हम स्टेप से चले तो देखो यहाँ पे पहला होता है ब्रीडिंग पॉन्ड्स। ब्रीडिंग पॉन्ड्स का मतलब जहाँ पे ये ब्रीड कर रहे हैं, अपने पार्टनर से मिल रहे हैं मेल फीमेल। फिर उसके बाद क्या होगा, हैचिंग, जहाँ पे इनके अंडे की तैयारी हो जाएगी और अंडा निकलेगा तो उसके बाद नर्सरी, जहाँ पे इनके बच्चे को ट्रांसफ़र किया जाएगा। रेयरिंग मतलब उनके पालन में काट छांट करके इधर उधर करना। फिर उसके बाद एक जगह स्टॉक किया जाता है, इन सबको निकाल के स्टॉक किया जाता है, बड़ों को अलग, छोटों को अलग, बच्चों को अलग। उसके बाद हार्वेस्टिंग, देन है मार्केटिंग। ये इतने प्रोसेस से हम गुजरते हैं और इन प्रोसेस के लिए हर जगह पे एक एक पॉन्ड है। देखो ब्रीडिंग पॉन्ड है, हैचिंग पॉन्ड है, नर्सरी पॉन्ड है, रेयरिंग पॉन्ड है, स्टॉकिंग पॉन्ड है, हार्वेस्टिंग पॉन्ड है और फाइनली मार्केटिंग पॉन्ड भी होता है। क्योंकि इस पॉन्ड में रखेंगे तो यहाँ पे अगर जो हमारे वर्कर होंगे उनको मालूम होगा कि यहाँ से बस निकाल के बेचने के लिए मछली रखी गई है। तो इतने स्टेप से गुजरना होता है। अब देखिए इसमें पहला जो है ब्रीडिंग पॉन्ड, इसमें क्या होगा कि फर्स्ट स्टेप है, ये पहली स्टेप है पूरे कल्चर मेथड की। देखो Pisciculture का मेन यही रोल है, यही मेन इसका फंडा है कि अगर जो इसको पढ़ लिया वो सारी चीज़ों को अब समझ जाएगा। अभी तक तो हमने ये देखा कि क्या कैसे है Pisciculture क्या है और मछलियाँ कौन-कौन सी होती हैं, लेकिन हमको मेन जरूरी है कि कैसे विधि कौन-कौन सी अपनाई जाती है। तो ब्रीडिंग पॉन्ड है, first step in this fish culture is the Breeding of fishes, यानी यहाँ पे कल्चर किया जाता है जिससे वो ब्रीड कर सकें। देयरफॉर फॉर पर पर फॉर प्रॉपर, यहाँ पे ध्यान देना, प्रॉपर ब्रीडिंग, इनकी अच्छे से ब्रीड हो सके, ब्रीडिंग हो सके, मिलन हो सके, इसके लिए special type of ponds are prepared, यानी इनके मिलन के लिए जो मछलियाँ मिलेंगी मेल फीमेल और बच्चे तैयार करेंगी तभी तो आगे बढ़ेगा इनका जनरेशन और बिजनेस हो सकेगा। इसके लिए एक अच्छा खासा पॉन्ड तैयार किया जाता है जिसको Breeding pond बोलते हैं, जहां पे इनकी मिलन हो सके, कॉल्ड एज Breeding पॉन्ड्स। ठीक, then आता है these ponds are prepared near the, ये पॉइंट याद रखिएगा, आपको एग्जाम में लिखने में हेल्प करेगा कि ये जो पॉन्ड्स होता है Breeding पॉन्ड्स, ये Breeding पॉन्ड्स ही नहीं, हम तो इन सबको आपको बताएंगे कि कहाँ पे रखना जरूरी है, लेकिन फिलहाल में ये देखिए कि Breeding पॉन्ड्स जो होता है ये कहाँ पे होना चाहिए, नियर द रिवर, जो नदी है उसके पास होना चाहिए, या कोई ऐसी नेचुरल रिसोर्सेज हो वाटर के, जैसे मशीन वशीन लगा रहता है तो पानी भर दिया जाता है ऐसे पॉन्ड्स में, नहीं पानी ही नहीं रहेगा तो पता लगा ब्रीडिंग करके भी मछलियां मर जाएं तो कोई फायदा होने वाला नहीं है। टाइप्स ऑफ ब्रीडिंग, भाई ये करने के बाद वहां पे हम पॉन्ड्स में डाल तो दिए, लेकिन वैसे हम ब्रीडिंग भी देखेंगे कि कैसे कैसे होता है। देयर आर टू कैटेगरीज, इसको दो कैटेगरी में विभाजित किया गया है। पहला है नेचुरल ब्रीडिंग, दूसरा है induced breeding. ये दोनों स्टेप अच्छे से समझाएंगे, आप लोग जरा स्क्रीनशॉट ले लें। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ देखेंगे अब नेचुरल ब्रीडिंग बंद, द नेचुरल ब्रीडिंग, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अब नेचुरल ब्रीडिंग को बंध ब्रीडिंग भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ जो बंध होते हैं वहाँ पे ऐसी ब्रीडिंग प्राकृतिक रूप से देखी जाती है, इस वजह से ये बंध में ही देखा जाता है। जो बंधे होते हैं जैसे जरगो डैम्प है और सिरसी डैम्प है, तो ये आप लोग देखे होंगे मिर्ज़ापुर में जो गए होंगे वो लोग देखे होंगे, तो वो डैम्प में ये ऐसी ब-, ब्रीडिंग देखी जाती है। The natural breeding is the process where fish breed naturally, यानी यहाँ पे फिश जो है नेचुरली ब्रीड करते हैं इन नेचुरल हैबिटेट, और उनकी वो नेचुरल हैबिटेट हो जाती है और रहती भी है। The natural breeding is called bund breeding, इसी को बंध ब्रीडिंग भी कहते हैं। द नेचुरल बंध्स आर स्पेशल, ये ध्यान दीजिएगा, the natural bunds are special type of ponds where natural riverine यानी नदियों वाली कंडीशन देखी जाती है, आर मैनेज्ड, यानी नदियों से जो पानी इसमें आसानी से आ सकती है या नेचुरल वहाँ पे कोई रिसोर्सेज है तो उससे पानी इस बंध में आके एकत्रित होता है, बाकी पानी को छोड़ दिया जाता है समयानुसार, बाकी रोक के रखा जाता है fish culture के लिए। अब आगे हम क्या देखेंगे, मैनेज्ड फॉर द ब्रीडिंग, ये भी मैनेज किया जाता है ब्रीडिंग के लिए ही, ऑफ कल्चरेबल फिशेस, और ऐसी मछलियों के लिए जो पालने योग्य हों। These बंध आर ऑफ थ्री टाइप्स, ये जो नेचुरल ब्रीडिंग वाले बंध हैं ये तीन प्रकार के होते हैं जहाँ पे ब्रीड कराई जा सकती है। एक होता है वेट, वेट बंध, वेट बंध, एक होता है ड्राई बंध, एक होता है मॉडर्न बंध। जो वेट बंध है यहाँ पे दिस टाइप ऑफ पॉन्ड, यानी कि ये जान लीजिए कि ये एवरी टाइम पानी से भरा रहता है, इसको पेरिनियल भी बोला जाता है, यानी ये हमेशा पानी से भरा रहता है। वेट बंद की अगर बात करें तो this type of ponds specially formed for, formed for fish breeding, ये बनाया जाता है फिश ब्रीडिंग के लिए ही। हैविंग वाटर थ्रू आउट ईयर, यानी यहाँ हमेशा पानी बना रहता है। आर नोन एज वेट बंद, या एक, एक प्रकार से आप ये कह सकते हैं ऐसे बंद जहाँ पे पानी हमेशा पाई जाती हो उसको हम वेट बंद कह देंगे। इसमें जो होता है एन इनलेट होता है, एक इनलेट होता है जिससे पानी नदियों के अंदर आती है, फॉर्म्ड बनाई जाती है for the entrance, for the entrance of water, पानी को अंदर आने के लिए। देन बात करें वाइल एन आउटलेट, जबकि वहां पे एक आउटलेट भी होता है जिससे क्या होता है, इस फॉर्म्ड ये बनाया जाता है for exit of water from the बंध, ये जो बंध है इससे पानी निकाली जा सके। ड्राई बंध की बात करें तो दिस टाइप ऑफ पॉन्ड, यानी ये जो पॉन्ड है इज प्योरली सीजनल, यानी ये मौसम के अनुसार ही देखा जाता है कि ये भरा रहता है, उसके बाद ये एक दो महीने बाद जो ही सीजन, रेनी सीजन में ये भरा दिखलाई देगा, वहाँ पे मछलियाँ रहेंगी और उसके बाद मछलियों को निकाल लिया जाएगा बाद में। और फाइनली क्या होता है कि एक ऐसा टाइम आएगा जब रेनी सीजन चला जाता है तो ये खुद ब खुद ड्राई हो जाती है एक दो महीने बाद। तो यही लिखा है seasonal with shallow water areas, यानी छिछले जहाँ पे जल भी रहते हैं, छिछले बहुत भरे पड़े नहीं मिलेंगे आपको। It formed by keeping soil walls, ये वहाँ की मिट्टियों से इसकी दीवार बना के रखी जाती हैं। फ्रॉम थ्री साइड्स, और इसकी तीन जो साइड्स होती हैं वो बंद रहती है मिट्टी के दीवार से, तीनों साइड से। And open one area, and open one area from one side, एक एरिया से एक जगह खोल दिया जाता है बस, क्योंकि इसमें पानी आ सके चारों तरफ से। अगर जहां से आने की एंट्री हो सकती है वहां से पानी को इसमें एकत्रित किया जाता है, लेकिन हो नहीं पाता, फाइनली कुछ दिन बाद सूख ही जाता है। In monsoon time rainy water flow, जब मानसून टाइम होता है तो इसमें बारिश का पानी भर जाता है टूवर्ड्स दिस बंध, इस बंध की तरफ आता है एंड फिल द पॉन्ड्स, इस पॉन्ड्स को भर देता है। आफ्टर रेनी सीजन, जो ही रेनी सीजन चला जाता है, दिस बंध dries, dries D R I S, ये बंध क्या होता है, एक दो महीने बाद धीरे धीरे रेनी सीजन जाने के एक दो महीने बाद ये सूख जाता है। इसके बाद है मॉडर्न बंध, this is known as पक्का बंध, यानी पक्के आप देखे होंगे ईंटे से बना के, सीमेंट से बना के कुछ ऐसे बंध बनाए गए हैं, उसको पक्का बंध बोलते हैं, इसको मॉडर्न बंध भी बोला जाता है। अभी आप लोगों को आगे का स्टेप हम दें इसके पहले बता दें कि आप लोग आते हैं चैनल पे, एक मिनट दो मिनट वीडियो देखते हैं चले जाते हैं, जिससे हमारी रीच हर किसी के पास पहुंच नहीं पाती, और जब ऐसे नहीं पहुंचेगी तो हम कितना वीडियो प्रोवाइड करेंगे भाई। हम पूरा नेट लगा के आप लोगों को देते हैं और पूरा टाइम देखो, एक दस मिनट का मात्र वीडियो आप लोगों को लगता होगा कि सर एक टॉपिक छोटे-छोटे करके कितना पढ़ा रहे हैं, ऐसा नहीं है। एक दस मिनट का वीडियो बनाने के लिए करीबन दो से तीन घंटा जाता है, क्योंकि अभी ये जो हमने लिखा है टॉपिक अब मिटारेंगे, फिर अगला लिखेंगे, देन उसके बाद फिर रिकॉर्डिंग करेंगे। मात्र रिकॉर्डिंग करने में तो हमको पाँच से सात मिनट लग रहा है। ये टॉपिक इतना रिकॉर्ड करके पढ़ाने में आपको सात मिनट पाँच मिनट लगेगा, लेकिन इसके पीछे का जो स्टेप है वो समझिए आप लोग कि हमको मिटा के फिर लिखना होता है, फिर स्टेप्स को क्या-क्या काटना है, क्या छाटना है, देन आपको पढ़ाना होता है। इसलिए प्लीज़ आप लोग भी एंड तक बने रहा करिए, जिससे हमारा भी रीच सबके पास पहुंचे। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर नेक्स्ट टॉपिक हम बताते हैं आगे। Induced breeding में जब हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या है कि ये induced breeding स्पेशली जो फीसेस के लिए हम बात करेंगे तो ये आर्टिफिशियली मेथड होता है। यहाँ पे किया क्या जाता है, कुछ हार्मोन्स प्रोड्यूस किए जाते हैं, मतलब हार्मोन्स इंजेक्ट किए जाते हैं फिशेस के अंदर, जिससे वो सीजन से पहले ही एग फॉर्मेशन के लिए तैयार हो जाएं। अब वहाँ पे क्या होता है, एग का मतलब फीमेल में ऐसा किया जाएगा तो ओवा, और मेल में किया जाएगा तो स्पर्म प्रोड्यूस करने के लिए वो तैयार हो जाएं। और ऐसा करने के बाद क्या किया जाता है, induced breeding की कहानी पहले समझ लीजिए। इनके बेली वाले रीजन पे नीचे स्ट्रिप लगाया जाता है, यानी चीरा लगाया जाता है, और राइट थंब से इसको ऐसे बाएं हथेली पे ऐसे लेके राइट थंब से ऐसे थोड़ा प्रेस किया जाता है। प्रेस करके ओवम को हथेली पे निकाल लिया जाता है। निकालने के बाद इसे कलेक्ट करके एक जगह रखा जाता है। देन ऐसे ही स्पर्म निकाल के कलेक्ट करके इसको मिक्स किया जाता है अच्छे से, और इनमें ऐसा रखा जाता है प्रोसेस कि फर्टिलाइजेशन हो जाए। तो ये है induced breeding. ये पीजी में पढ़ाया जाता है। फिलहाल मैं आप लोगों को इतना अभी जाना ही नहीं है, और फिशरी अब शायद है ही नहीं पीजी में, या होगा तो आप लोग देखेंगे एमएससी में।
अब क्या है कि induced breeding की जो मेथड है ये आर्टिफिशियल बोला जाता है, क्योंकि यहाँ नेचुरली नहीं हो रहा है, ये हम लोग करा रहे हैं हार्मोन्स इनके अंदर इंजेक्ट करने के बाद। इस वजह से इसमें हमको मेन देखना क्या है, artificial fertilization. In this method, in this method of fertilization ova from female, ठीक, और स्पर्म फ्रॉम मेल, ध्यान दीजिएगा, आर टेकन, ले लिया जाता है। जो हमने मेथड बताया वैसे ही उनमें हार्मोन इंजेक्ट करा के उनसे स्पर्म और ओवा को निकाल लिया जाता है। Out by artificial mechanical process. ये देखो मैकेनिकल प्रोसेस आ गया ना। आप अभी तक सोचते थे मछलियों में ऐसा पॉसिबल नहीं है, बाहर निकालो मर जाएगी, लेकिन वहां पे भी ऐसे स्टेप दिए जाते हैं कि किया जा सके कुछ कार्यक्रम मैकेनिकल प्रोसेस लगा के। And the egg are got. भाई आपके माइंड में आएगा कि सर तब तो मेन जो मछली है मदर फादर वो मर जाएंगी। हाँ मर जाती हैं, उनके कलेक्शन एक के एक को कलेक्ट करने के बाद उसको हटा दिया जाता है, या फिर कुछ वहाँ पे वो लगा के दवा ववा छोड़ा जाता है कुछ पल के लिए, शायद वो बच जाती हैं। बचने का चांस 80 और 20 का रहता है, ये आप समझ लीजिए। लेकिन ऐसी स्थिति में क्या होता है कि सिर्फ और सिर्फ एग को फर्टिलाइज करने के लिए ये प्रोसेस अपनाई जाती है। Process and the egg are got fertilized, और इस स्थिति में एग क्या है, फर्टिलाइज की जाती है बाय the sperm, sperm के द्वारा। This is of two types, यानी इसमें दो मेथड यूज किए जाते हैं। एक होता है ड्राई मेथड, जो पहला हमने बताया कि फिश जो फीमेल है उनको तो पहले हम हार्मोनल छिड़काव कर दिए, चाहे जिस हम टैंक में रखे वहाँ पे, और या तो इंजेक्ट कर दिए। इंजेक्ट करने के बाद हमने निकाला कुछ दिन, भाई अभी तुरंत हम इंजेक्शन लगाए तुरंत ऐसा नहीं हो जाएगा, उसके लिए टाइम लगता है, तो उस टाइम के दौरान उनको निकाला जाता है। वहाँ से कलेक्शन ऑफ हुआ और कलेक्शन ऑफ स्पर्म किया जाता है, इन दोनों को मिक्स किया जाता है और ये बाहर ही किया जाता है 30 मिनट तक, इसलिए इसको ड्राई मेथड बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या है, egg and sperm of fishes which are just taken out, यानी क्या किया जाता है, एग को भी, यानी फीमेल की जो ओवा है और ये मेल का स्पर्म है, इन दोनों को बाहर निकाल लिया जाता है। यहां की लाइन एकदम ध्यान से देखिएगा, which are just taken out, इसको बाहर निकाल लिया जाता है मछली के शरीर से। आर मिक्स्ड थोरोली, यानी इसको अच्छे से मिलाया जाएगा, and left in this condition for about 30 minute. ऐसे स्टेप को हम छोड़ देते हैं, लेफ्ट कर देते हैं 30 मिनट तक। ऐसा करने के बाद, अच्छे से मिक्स करने के बाद 30 मिनट तक इसको छोड़ देंगे। नाउ वाटर इज एडेड। अब देखो, अब यहां पे आप लोग ध्यान देना कि जो स्पर्म और ओवा था 30 मिनट तक बाहर ऐसी स्थिति में था, उसके बाद वाटर को ऐड किया गया है। क्लियर है? In this mixture after the fertilization of egg.
यानी जो एग है उसके फर्टिलाइजेशन के बाद इस मिक्सचर में क्या किया जाता है, वाटर को ऐड किया जाता है। सॉरी, चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे है वेट मेथड। वेट मेथड में क्या है, एग आर केप्ट, ये जो अंडे हैं, आई मीन ओवा, फीमेल के बॉडी से ओवा को क्या किया जाए, फीमेल के बॉडी से ओवा को निकाल लिया जाता है, निकाल के इन वाटर, वाटर में रखा जाता है, and milt of male, milt of the male, जो पित्त आप कहते हो ना कि मछली काटने के बाद आप लोग देखते हो उसमें पित्त निकलता है ना, उस पित्त को क्या किया जाता है, इस एग के पास छिड़क दिया जाता है चारों तरफ। इस जो ये एग है, जिस वाटर में एग को रखा गया वहां पे इस मेल के पित्त को छिड़क दिया जाता है चारों तरफ। इज स्प्रीड डायरेक्टली, और वहां पे अच्छे से उनको थोड़ा सा ऐसा किया जाता है कि जब तक वो मिल जाए तब तक हल्का फुल्का हिलाया जाता है उस जल को, जिससे वो इसके जो मिल्ट है, मिल्ट ऑफ द मेल किसके साथ, एग के साथ, और वहां पे स्पर्म को भी डाला जाता है। इनटू दिस वाटर, इस जल में। This method is commonly used in sticky eggs, यानी ये क्यों किया जाता है, क्योंकि ये जो एग हैं वो चिपचिपे होते हैं और उसी एग में किया जाता है जो चिपचिपे टाइप के होते हैं और कुछ चिपचिपे हो जाते हैं इस मिल्टिंग के कारण। चलिए आगे हम देखते हैं। तो ये तो था induced breeding का प्रोसेस, जहां पे आर्टिफिशियली हमने एक ड्राई मेथड लगाया, एक वेट मेथड लगाया, जिसमें हमको एक पानी में मिलाना था स्पर्म ओवम को और एक क्या था कि पानी के बाहर स्पर्म ओवम को मिलाना था। इसके बाद है कि जो हम सीड कल्चर करेंगे, यानी हम सीड कलेक्ट कहाँ से करेंगे, फिश सीड अगर हमको लेना हो, फिश की सीड जिसको फ्राइलिंग्स बोलते हैं या फिंगरलिंग्स भी बोलते हैं, छोटे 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 जो इस इनके छावा बोला जाता है, उसको हम कलेक्ट करते हैं जहाँ से वो अच्छी एरिया कौन कौन सी हो सकती है। The fish seeds is collected from the breeding ponds, जो ब्रीडिंग पॉन्ड्स हैं वहां से। The fish seeds are collected from the breeding grounds of Ganga, ये गंगा हो सकती है जहां से लिया जा सकता है, Yamuna, Gomti, Betwa, Ghaghara and other places से इस सीड को कलेक्ट किया जाता है, जो छोटी छोटी फिंगरलिंग्स होती हैं। दिस कलेक्टेड सीड, अब इतने कलेक्शन को लेकर इन्हें क्या किया जाता है, ट्रांसफर्ड इन हैचिंग पिट्स। अब इनको ट्रांसफर किया जाता है हैचिंग पिट्स में। आप स्क्रीनशॉट लीजिए। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप।
ऐसा है बच्चा कि अगर हम डायरेक्ट पूरा इसमें सात आठ हेडिंग है पढ़ाएंगे तो ये बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो को हम यहीं पे रोकते हैं। अगला स्टेप हम नेक्स्ट आप लोगों को देते रहेंगे जो पाँच छः हेडिंग रह गया, क्योंकि इनको देखो पहली बात कि पूरा पॉइंट समझना होगा, नहीं तो डायरेक्ट हम एक बार में लिखते और सारी हेडिंग वहाँ पे बता के समझा के ख़त्म कर देते। लेकिन सारे प्रोसेस हम सोच रहे हैं नोट्स के साथ लिख के आप लोगों को प्रोवाइड कर दें, जिससे आप लोग यहाँ वहाँ किसी चैनल पे ना जाएँ। अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट करके बताइएगा, अगला इस अगला जो लेक्चर है वो तुरंत प्रोवाइड कर देंगे। Thank you for watching my video, और चैनल को नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताया करिए प्लीज़।